शांतीपूर्ण हरसुला से मनाएं धीपोत्साब संपूर्ण जिले में मुस्तैक पुलिस भल धौलपूर की प्रमुक खबर जिले में धीपावली के पर्व को शांतीपूर्ण संपन कराने के जिला पुलिस अधिक्षक धर्मेंदर सिंग के निर्देशन में एवं अत्रिक पुलिस अधिक्षक श्री बचन सिंग के सुपर्वीजन में जिले भर में धौलपूर पुलिस पूरी मुस्तैदी से सघन चेक इवं गस्त कर रही है सर्मत्रा थाना प्रभारी देविंद्र कुमार शिर्मा के नित्युत में पिछले एक सब्ता से लगातार कस्वा में गस्त एवं नेशनल हाईवे पर वाहनों की चेकिंग अभ्यान चल रहा है जो बदस्तूर जारी है सेंपो थाना प्रभारी अनिल कुमार कस्वा एवं आसपास के ग्रामिल चेतरों में लगातार पुलिस बल के साथ गस्त कर रही है जिलाब मुख्याले पर पैदल वाहन एवं ड्रॉन के द्वारा बरावर निगरानी रखी जा रही है इसी प्रकार जले के अन्य थाना चेतरों के थाना दिकारी मुश्तेदी से पुलिस बल के साथ कस्वों के बाजारों में गस्त एवं रात्री गस्त लगा रही है जिससे यहां के निवासी शानती पूर्वग हरसुला से दीपोत सब का त्योहात मना सकें वीवी एन वीडियो रिपोर्ट कंचनपुर पुलिस ने अवैत शराब के साथ एक किया गिरफतार कंचनपुर की प्रमुक खबर जिला पुलिस अदिक्षण धरमेंदर सिंग के निर्देशन में जिले की पुलिस लगातार अपराज्म की धर पकड़ में लगी हुई है जिसके अंतर गत गत दिवस कंचनप कंचनपुर थाना प्रभारी हैमराश शर्मा ने मुख्विर की सूचना पर कारिवाई करते हुए अवैत देशी शराब के साथ पोवे ले जाते हुए राम वकील ठाकुर निवासी बुदुह का नगला को ग्रफतार किया मुल्जम को ग्रफतार करने वाली पुलिस टीम में कंचनपुर थाना अधिकारी हैमराश शर्मा के नित्तुत में गजन सिंग, एहसाई, केडार सिंग, हैड कॉंस्टिवल, ओमेज सिंग, विस्वेंदर सिंग, राजेस कुमार, उधैवीर कॉंस्टिवल शामिल रहे थाना सर्मत्रा द्वारा वांचित इनामी अपरादियों के खिलाब बड़ी कारवाही, 500 रुपे का इनामी गिरफता, सर्मत्रा की प्रमुख खबर, पुलिस अधिक्षक धर्मेंदर सिंग के निर्देशन में, एवं बचन सिंग मीडा, अत्विक पुलिस अधिक्षक, वर एक 14 मां से फरार पुलिस पार्टी पर जान से मानने की नियत से हमला करने, राजकार में बादा पहुचाने तथा सरकारी संपत्ती को नुकसान पहुचाने का आरूपी, रामतार उर्फ, रामतार निवासी मानपुरा को, नर्सी राम कौंश्टेवल सीयो, कारियाले सर्मत् की विशे सूचना पर ग्रफतार किया गया, उक्त मुल्जिम की ग्रफतारी पर पुलिस अदिक्षक धौलपुर द्वारा 500 रुपए की इनाम खुरसित की गई थी, मुल्जिम से तप्तीस की जा रही है, फरार मुल्जिम को ग्रफतार करने वाली पुलिस टीम में, देविं कल दिनांक 21, 10-2022 को साधे 6 बजे के करीब सरमाथुरा पुलिस और ब्रफता दिकारी ब्रफता सरमाथुरा के स्टाफ के विशेश आशुचना पर सरमाथुरा पुलिस ने 500 रुपए के इनामी जो की ठाने के प्रकरा संखे 113 और 21 लगबब साल भर पहले पुलिस के साथ पुलिस ने 500 रुपए हमला के आरोपी बौतार सिंग पुर्फ रामबतार पुर्त श्री महर शिंग जाती मीना उमर करीब 26 साव निवासी मानपुरा थाना सरमाथुरा को बरौली से दस्तियाव कर ग्रफतार करने में सफलता हासिल की है मुलिसम से प्रकण की संबन में नसंधन किया जा रहा है जिसको आज स्पेश नयाले किया जाएगा मुलिसम थाना हाजा के इस से पूर्फ के मुकद में जिसमें बिजली विद्धुत करमचारियों के साथ मार पीट और जान लेवा हमला था उसमें भी बांचित था 23 प्रकार पांचे रुपे के इनामी को गफ़ता कर पूस्ता सोरां सुन्हान जारी है धन्तेरस के शुब अपसर पर बाजारों में दिखी जोरदार रोनक सर्मत्रा की प्रमुक खबर अज धन्तेरस के शुब अपसर पर बरतन व्यापारियों ने अपनी दुकानों को दुलहन की तरह सजाया और लोगों के द्वारा जम कर खरीदारी की गई वहीं व्यापारी अतुल सिंखल ने बताया कि दिवाली से दो दिन पहले धन्तेरस का त्योहार मनाया जाता है आपको बता दें कि कार्तिक महां के कृष्ण पक्ष्की त्रेयोदसी तिथी के दिन समुद्र मन्थन के समय भगवान धन्वंतरी अमरित कलश लेकर प्रकट हुए थे इसलिए इस तिथी को धन्तेरस या धन्त्रेयोदसी के नाम से जाना जाता है भारत सरकार ने धन्तेरस को राष्टिय आयरुवेग दिवस के रूप में मनाने का निने लिया है सर्मत्रा से शिवम दीवान की रिपोर्ट इंद्रा रसोई का किया निरिक्षन HDM और चेर्मेन ने खाया खाना राजा खेडा की प्रमुक खवर आज उपकंड अधिकारी देवी सिंग एबं नगरपाली का अध्यक्ष विरेंद्र सिंग जादोन ने इंद्रा रसोई में साफ सफाई की व्यवस्था का निरिक्षन किया खाने की गुणवत्ता को जाचा परखा एबं रसोई के अंदर खाना खा रहे व्यक्तियों से खाने की गुणवत्ता के बारे में पूस्थाच की सभी ने बताया कि खाना अच्छा है तथा इंद्रा रसोई में उखंड अधिकारी देवी सिंग नगरपाली का अध्यक्ष विरेंद्र सिंग जादोन पारसद जहूर खान ने भी खाना खाया राजा खेडा से बुद्धी सिंग उधैनिया की रिपोर्ट ठ्रमख खाना खेडा को फूल देकर किया सम्मानिद्ध बसेडी की प्रमुक खबर पुलिस परसासन की बदूलत ही आम नागरिक तोहारों को सुख चैन से मना पाता है तथा आप अपने परिवार बच्चों से दूर रहकर मुस्तेदी वा पूरी जिम्मेदारी के साथ अपने कर्तब का निर्वहन करते हैं ताकि हमारी खुशियों में खलल ना पड़े इस दोरान NSUI के विधानसवा अद्यक्ष रामली शर्मा ने बताया कि सिर्फ तयोहर ही नहीं जब जब समाज में पुलिस परसासन की जरूरत पड़ी है तब आपने सर्वस्रेश्ट परसासन किया है वैस्विव महामारी में पुलिस के जवानों ने किस तरह अपनी जान दाव पर लगा कर लोगों का जीवन बचाने के लिए खुद को जोग दिया था युवक कॉंग्रेस विधानसवा अद्दक्ष शेशांक कौसिक ने कहा कि सही माइने में तो पुलिस ही दिवाली का असली दीपक है NSUI ब्लोक अद्दक्ष लोकेस पारशा ने बताया कि पुलिस विभाग की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है क्योंकि पूरा प्रदेश स्वजनों के साथ हर्स और उल्लास में डूबा होगा तब आप कहीं चोराहे पर हमारी सुरक्षा के लिए कानून विवस्ता सम्हाल रहे होंगे इस मौके पर जितेंद्र सिकरवार, प्रशान सिंग परमार, शैशांक कौशिक, रामबली शर्मा, जितेंद्र शिकरवार, लोकेस पाराशर, विश्नु परमार, हनी पाराशर, कानहा शर्मा, गिर्रास सिंग परमार, रामकिशोर शर्मा, शिपकुमार कुस्वा मौजूद बसेडी से निशान्त पारासर की रिपोर्ट बढ़ावा दिया जाए जिससे लोगों को रोजगाल मिलता है साथ ही मिट्टी के दीपक पूर्ण रूप से शुद्ध माने जाते हैं इसलिए हमारे द्वारा दीपावली के अपसर पर इको फ्रेंडली दीपावली की तरफ एक कदम बढ़ाते हुए पांच हजार दीपकों का वित्रण किया गया इससे पूर्व रोटरी मच्कुन क्लब के सदस्य एडवोकेट अमन भरगव ने अतितियों का सम्मान करते हुए कहा कि सामप्रताइक सोहार्ड कवर रोशनी का पर्व दीपावली को लेकर कलब द्वारा एक अनूठी पहल की गई है इस अपसर पर कलब के सचिव दीपक प्रताप सिंग, राजिस जैन, शैलिंदर कुमार, कुमारी आची अगरुवाल, मुदित अगरुवाल, मुखरूप से उपसित थे धौलपुर से रंजीत दिवाकर की रिपोर्ट जिले में रोटरी कलब मचकुन द्वारा जो एको डवलम्मेंट के लिए जो पहल की गई है दीपक जो मट्टी के हैं उनको प्रात्मिकता दी गई है और वन प्लास्टिक को उन्होंने बिलकुली अवरुद किया है इसका प्योगनी करें इसके लिए इनोंने सभी को आज लगबक पांच अज़ा से अधेक दीपावली के दीपक बटवाने के लिए किये हैं जो दौलपर जिले में बहुत अच्छी पहले इस और से कामना है कि इनको आगे भी इसी कारकेम में राश्टी कारक्रमा आगे बढाएं थेंक्यू धन्यवाद पटाकों की आवाज से बूंज रहा संसार दीपक की रोशनी और अपनों का प्यार लक्षमी जी विराजे आपके द्वार सोने चांदी से भर जाए आपका घरव बार जीवन में आए खुशियां अपार शुपकामनाय करें हमारी स्वीकार जै बजरंग मिष्ठान भंडार सर्मत्रा की तरफ से सभी जिले वाशियों और छेत्र वाशियों को मुबारक हो धन्तेरस दिवाली गोवर्धन पूजा भाई दूज का त्योहार बजरंग मित्तल रामचंद्र मित्तल विश्नु मित्तल मासन कुरिया हलवाई पांच दिवसी दीपो उत्तसव परव पर गरामचंद्र के लोगों वाजले वाशियों को और मित्रों सुब्चिंतों को हार्देख सुबकामना है गरामचंद्र नकटवरा सरपंच पृतनिदी देविंद्र कुसवा की ओर से कोविड-19 के बूस्टर डोज के लगाए टीके राजा खेडा की प्रमुख खबर सिक्षा बिभाग के द्वारा राजा खेडा में आज कोविड-19 के टीके लगाए गए इसके लिए मुख के चैनित इस्थानों पर जिल लोगों के पहला ही लगा है दूसरा नहीं लगा तो दूसरा टीका लगाया जा रहा है और जिनको तीसरा लगा नहीं है उनको तीसरा टीका लगाया जा रहा है COVID-19 की रोक्ताम करने को आज राजाखेडा बस स्टेंड पर मेडिकल स्टाफ के द्वारा A&M वर्सा भधोरिया ने टीके लगाए तथा लोगों ने हशिक उसी से आ करके अपने COVID-19 के टीके लगवाए वैसे भी राजिस्थान में आजकल बड़ी संख्या में मरीज निकल रहे बताए जाते हैं या सरकार की अच्छी पहल है जिससे आम जन को रहत मिलेगी राजा खेडा से गुद्धिसिंग उद्यनिया की रिपोर्ट राश्टिय सिक्षानीती 2020 का विद्या भारती संस्थान ने किया स्वागत धौलपूर की प्रमुखवर विद्या भारती संस्थान जिला समिती धौलपूर के जिला सचेव अशोक कुमार शर्मा 19 अक्टूबर 2022 को केंद्री सिक्षा मंत्री दर्मेंदर प्रधान द्वारा गोसित राश्टिय सिक्षानीती 2020 के बुनियादी इस्तर ECC के लिए राश्टिय पाठ चर्या की रूप रेखा भारत के सिक्षा के छेतर के लिए ना केवल एक अभिनव पहल है बलके देश की भावी पीडियों को और अधिकादिक सक्षम बनाने का मार्ग है ECC बुनियादी सिक्षा के लिए जारी NCF का विद्याभारती संस्थान जिला समिती धौलपुर स्वागत करता है विद्याभारती के समस्त विध्याले इसके क्रियान हुयन करने में अपना पूर्ण सहयोग करने को आस्वस्त करते हैं नमस्कार विद्याभारती संस्थान जिलासंदी धौलपुर के जिला सचेव शुक्माट सर्मा द्वारा दिनांग 19 अक्टुबर 2022 को मानिया किंद्य सिच्चामंदी धर्मिन प्रधान द्वारा भोसित राष्ट्य सिच्चानीती 2020 के बन्यादी इस्तार ECC के लिए सक्चम बनाने का मारग है राष्टी सिच्चानीती 2020 भारत की सिच्चा विवस्ता में एक रांतकारी प्रिवर्तन उने का लक्षम दिखाई द रहे हैं यह सिच्चा चात्रों में भारती अता की भावना को पैदा करने में मदल गार्शिद्ध होगी ECC बन्यादी सिच्चा के लिए जारी NCF राष्टीय पाठ्चार्या का विद्या भारती सहस्तान जिलासंदी धौलपूर स्वागत करता है मानिय पधानमंती नरेन मोधी एम किंदे सिच्चामंती धर्मिन पधान का पता प्रख्यात सिच्चावी द्रग्याने जिनकी मार्द असन में देश के जिनजन से राष्टीय सिच्चानीती 2020 के लिए सुझाब लिए गए तयार करने में जिन्होंने अपनी महित भूम्ध का अधा की मानिय डाक्टर के कस्तुरी रणलेन तताओं की पूरी टीम का हम धन्यवाद ग्यापित कर अविनदन करते हैं स्वागत करते हैं विद्यावारती के समस्ते विद्याले इसके क्रियार्मन करने में अपना पूर्ण सहयुक करने को आस्वस्त करते हैं विद्यावारत झाल झाल